नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका News18 सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। आपके साथ मैं हूं ललित प्रजापति। पुनीत भी हमारे साथ जुड़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको दरअसल कुछ बताना चाहता हूं। युद्ध, जब आप इस शब्द को सुनते हैं, ये मानवीय सभ्यता के ज्ञात और अज्ञात इतिहास की सबसे त्रासद शब्द अगर कोई है वो युद्ध। लगातार मिडिल ईस्ट की जिस तरह की खबरें आ रही हैं, युद्ध को लेकर हेडलाइंस आप देखते हैं, और अगर आप ये सोचते हैं कि नहीं वो युद्ध आपको किसी तरह प्रभावित नहीं कर रहा, तो आप गलत हैं। उस युद्ध को आज हम डिकोड करने की कोशिश करेंगे, किस तरह के सिनेरियो बन रहे हैं, भारत पर इसका क्या कुछ असर असर हो सकता है, आपकी ज़िंदगी पर क्या असर हो सकता है, इस तरह की तमाम चीज़ों को बहुत आसान शब्दों में डिकोड करेंगे। पुनीत लगातार जो इंटरनेशनल वॉर की स्थितियां बनी हुई हैं, जो मिडिल ईस्ट में चल रहा है, उस पर लगातार बहुत बारीक नज़र रखे हुए हैं। उनके ज़रिए ही आज हम आपके लिए ये समझने की कोशिश उनसे करेंगे। सबसे पहला, पुनीत हमारे साथ बने हुए हैं, सबसे पहला सवाल पुनीत, युद्ध, लगातार ये खबरें आ रही हैं, हम तमाम हेडलाइंस देख रहे हैं, पहले तो आप इस युद्ध के बारे में हमें बताएं।
देखिए, एक तो रशिया जो है वो लगातार युद्ध लड़ ही रहा है, हम देख रहे हैं कई सालों से वो युद्ध लड़ रहा है। वो कहानी दूसरी तरफ है और वो कहानी हम सब जानते हैं कि क्या चल रहा है, सिनेरियो क्या चल रहा है। अमेरिका जो है वो दूसरी तरफ है और एक प्रकार से अमेरिका और बाकी देश जो हैं वो मिलकर रशिया के खिलाफ, और रशिया अलग थलग पड़ा हुआ है। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम बात करें इजराइल जो जिस मोर्चे पर जंग लड़ रहा है उसकी, तो वहाँ से मिडिल ईस्ट में जो तहलका मचा मचा हुआ है या कहें कि उथल पुथल मची हुई, उसकी अगर बात करें तो वहाँ पर एक बड़ा कांड कह सकते हैं कि कल देखने को मिला, हमास चीफ की हत्या कर दी गई। और इसके बाद से अब ये एक तरफ ये कहा जा रहा था कि क्या ये मामला इसके बाद थम जाएगा या ये कहीं ना कहीं ठंडा पड़ जाएगा।
जी मैं मैं छोटा सा मैं आपको टोकना चाह रहा हूँ, इसराइल सबसे हॉट टॉपिक है। आ, मेरा ख्याल है कि आप सोशल मीडिया पर लगातार इसे लेकर बहुत अच्छे से समझा भी रहे हैं। आपने मुझे भी एक दिन समझाया कि वो नक्शे में किस तरह से इसराइल जो है वो दरअसल घिरा हुआ है, उसके बावजूद इसराइल का जब जिक्र कर रहे हैं पुनीत, तो एक बात और कि जब से रशिया यूक्रेन भी हमने देखा, लेकिन जब से इसराइल का मामला शुरू हुआ है तो एक अनजाना सा डर है हम सबके भीतर। इसराइल के बारे में भी आपने समझाया था कि कैसे वो घिरा हुआ है, ये थोड़ा सा और एक्सप्लेन करें प्लीज।
देखिए, इजराइल जो है एक पट्टी की तरह हम देखते हैं, अगर मैप में देखेंगे तो एक पट्टी की तरह है और बाकी जो है आसपास मुस्लिम देश इजराइल के आसपास बहुत सारे हैं। और वहाँ पर ईरान जो जिस तरीके से ईरान और इजराइल की जो दुश्मनी पहले से चली आ रही है, बहुत पहले से ये चली आ रही है, तो ईरान मुस्लिम ब्रदरहुड के नाम पर घेरने की कोशिश लगातार करता रहा है इजराइल को, खास तौर पर मुस्लिम ब्रदर बा, बाकी मुस्लिम मुल्क जो हैं उनको साथ में लेकर। और इसीलिए गाज़ा पट्टी की लड़ाई जो है, अल अक्सा मस्जिद के बारे में मैंने आपका जिक्र किया था, आपको बताया था, अल अक्सा मस्जिद जो है जो है गाज़ा पट्टी के बिल्कुल कॉर्नर पर जो जिस जिसे हम कह सकते हैं कि बिल्कुल वो सीमा वाला इलाका है, और वहाँ वो अल-अक्सा मस्जिद मुस्लिमों का तीसरा सबसे पवित्र स्थान माना जाता है और कुल मिलाकर लड़ाई इसी बात को लेकर है। फ़िलिस्तीनियों और यहूदियों के बीच में ये जो लड़ाई है ये उसी वक्त से चल रही है।
जी जी। आ, अब जिसका जिक्र पुनीत कर रहे थे, आ, हमास चीफ का जिस तरीके से पहले खबर आई आ, कि किस तरह से उनको मारा गया है, आ, अटैक की बात आई, किस तरह का वो पूरा कॉन्स्पिरेसी थी, कैसे वो हुआ, कैसे उसे अंजाम दिया गया, और एक एजेंसी का भी नाम आएगा, एजेंसी को बाद में और बेहतर तरीके से समझेंगे, लेकिन सबसे पहले हमास चीफ की किस तरह से हत्या हुई है इसे समझते हैं।
देखिए, आज ये बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आई। हमास चीफ की जो हत्या हुई, पहले ये कहा जा रहा था कि जिस गेस्ट हाउस में रुका वहां पर मिसाइल अटैक हो गया, लेकिन आप खुद ही सोचिए कि ईरान में जब हमास चीफ हनिया पहुंचा हुआ था तो वो कोई ऐसे ही नहीं गया हुआ था, वो वहां का स्पेशल गेस्ट था और इस ईरान के राष्ट्रपति के वो शपथ ग्रहण समारोह में पहुंचा हुआ था। और हनिया जो है, हमास चीफ जो है, कई दफ़ा इसराइल, माफ़ कीजिएगा, ईरान जो है वो जा चुका है, कई दफ़ा जा चुका है। और वहाँ पर गेस्ट हाउस में, जिस गेस्ट हाउस में वो रुका हुआ था, वहाँ पर मिसाइल अटैक हो जाना और राजधानी में तेहरान में, तो ये आपको लगता है कि क्या ये आसान होगा? ये कोई कैसे कर सकता है? आप खुद ही सोचिए, हमारे देश के बारे में अगर सोचिए, कोई अगर आ जाए और उसके ऊपर हमला हो जाए, ये बहुत बड़ी बात है।
हाँ, मतलब मिसाइल अटैक तो पूरे दुनिया का भी आप अपने तरफ ध्यान खींच लोगे, और ब-, ब-, मिसाइल या ड्रोन अटैक की जो बात आई, आ, ये वाकई शुरुआत में गले नहीं उतर रही थी।
हाँ, ये ये नहीं, ले, लेकिन ये कहा जा रहा था कि ड्रोन से अटैक किया गया साहब, इसराइल से कोई मिसाइल नहीं चली चली बल्कि ड्रोन से ही कोई मिसाइल छोड़ी गई और उससे अटैक करके उसको मार दिया गया। लेकिन आज चौंकाने वाली खबर ये सामने आई कि ये मिसाइल का अटैक नहीं था, बल्कि ये बॉम्ब अटैक था। और ये कैसा बॉम्ब अटैक था, ये बहुत हैरान कर देने वाला मामला है। यहाँ पर जहाँ पर ये हनिया रुका हुआ था, उस गेस्ट हाउस में दो महीने पहले दो महीने पहले वहां पर बॉम्ब प्लांट करके रखा गया था। क्यों? क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि ये हनिया लगातार दौरे करता रहता था ईरान के, और तेहरान में उसी गेस्ट हाउस में रुकता था जहां वो रुका हुआ था। तो एक टारगेट बहुत आसान हो जाता है कि यहां पर टारगेट किया जा सकता है, और यहीं पर चूक हो गई।
मतलब यही चूक हुई कि वो एक ही जगह रुक रहा था, इस पर पूरी नजर बनी हुई थी, और फिर वहां पर बम पहले ही प्लान,
हाँ, और ये ये बात सामने आई कि दो महीने पहले, आप सोच सकते हैं कि दो महीने पहले कितनी बड़ी प्लानिंग की गई होगी, कितना बड़ा इसके पीछे आप कॉन्स्पिरेसी और
मतलब टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट भी बहुत चाहिए इसमें।
रिमोट टेक्नोलॉजी का इसमें इस्तेमाल किया गया, एडवांस रिमोट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया। और आप ये कह सकते हैं कि बहुत एक्सप्लोजिव डिवाइस भी ऐसा होगा जो एडवांस एक्सप्लोजिव जिसे हम कहते हैं, तो बहुत छोटा सा वो होगा और वो शायद पता भी नहीं लगा पाया। दरअसल वहाँ पर एक
ये, ये, ये बात निकल कर क्यों आई? ये पहले ये भ्रम कैसे पैदा हुआ कि नहीं मिसाइल अटैक है, इसमें भी कोई इंटरनल कॉन्स्पिरेसी?
वो वो मैं उस पर आऊँगा, लेकिन उससे पहले एक दिलचस्प एक बात मैं आपको और बताता हूँ। दरअसल हमास चीफ हानिया जो है, और गाजा में चीफ जो है याह्या, उन दोनों के बीच में कहीं ना कहीं कुछ क्लैशेस बन रहे थे, खास तौर पर जो इजराइल के बंधक बनाए गए हैं उनको लेकर के, और इजराइल के बंधकों को छुड़ाने को लेकर जो डील चल रही थी उस डील को लेकर कहीं ना कहीं हमास चीफ जो है उसका रुख थोड़ा सा नरम नजर आ रहा था। और इसको आप अगर ऐसे देखें तो गाजा चीफ जो है इस बात से कहीं ना कहीं नाराज था। तो ये क्या ये माना जाए कि आपस में ही जो गाजा में हमास और गाजा चीफ के बीच में ही आपस में कुछ मतभेद थे, और ये भी हम दूसरा एक एंगल ये भी बन रहा है कि ऐसा कुछ हो सकता है कि रास्ते से हटाने वाली बात जिसको जिसको कहा कही जाती है ना, तो हो सकता है कि उसको लेकर भी डील हो गई हो, क्योंकि एक कहीं ना कहीं इजराइल का जो जिस तरीके से इजराइल का अटैकिंग है, हमने देखा कि पहले हमास को लेकर इतना अटैकिंग नहीं था इजराइल, हमास चीफ्स को, कमांडर्स को मारने को लेकर के, लेकिन बाद में ये सात अक्टूबर के बाद हमास कमांडर्स को खास तौर पर निशाना बनाया गया, hezbollah को निशाना बनाया गया। hezbollah जो lebanon में बैठकर काम कर रहा है और दूसरी तरफ एक प्रकार से जिसे कहते हैं ना कि चौतरफा घेरने की कोशिश, वो चौतरफा घेरने की कोशिश इजराइल को की जा रही है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये परिस्थिति बन रही है।
ए, एक और बात है, एक तो ये थियरी हुई कि क्लैशेस जो इन दोनों के बीच जो क्लैशेस थे वो एक बड़ी वजह बने। एक और बात है और वो मतलब नाम ही ऐसा है अपने आप में, एक नाम आपने सुना होगा mossad, उसके काम करने के तरीके, किस तरीके से mossad, मतलब mossad जिस तरीके से काम करता है ऐसा लगता है हम टाइगर वन टू थ्री फोर देख रहे हैं या जवान जैसी कोई फिल्म देख रहे हैं जिसमें कुछ कुछ भी हीरो के लिए नामुमकिन नहीं होता। एक थियरी ये भी कहती है कि इसमें mossad की बात भी निकलकर सामने आई है, वो क्या है?
देखिए, mossad जिसको लेकर एक कल भी हमने एक वीडियो बनाया था कि mossad क्या है। mossad सबसे सबसे खतरनाक एजेंसी, खुफिया एजेंसी मानी जाती है। mossad ने ओलंपिक्स में जब उनके खिलाड़ियों पर हमला हुआ था तो कई सालों तक चुन चुन कर बदला लिया था, और कई साल बाद उस कॉन्स्पिरेसी में जो जो लोग शामिल थे आ, उनमें हर एक आदमी को उन्होंने चुन चुन कर खोज खोज कर मारा था, कई देशों में काम किया था। तो यह है mossad. और mossad, हाँ हाँ, वो मैं आपको बताता हूँ, उस पर मैं आऊँगा कि दरअसल ये जो कहा जा रहा है इसके पीछे एक बात ये भी कही जा रही है कि mossad ने ये काम करवाया है, और mossad जो जिस तरीके से काम करवाता है उसकी स्ट्रेटजी बड़ी टाइट होती है, और वो जहां पर भी काम करता है बहुत अंदर तक पैठ बना कर रखता है।
एक परमाणु वैज्ञानिक भी
अब 2020 की जो आप जिक्र कर रहे थे, 2020 में ईरान के परमाणु प्रमुख वैज्ञानिक जो थे उनकी हत्या हुई, उनकी हत्या हुई और कुछ ठीक इसी तरीके से हत्या हुई जैसे हमास चीफ की हत्या हुई। देखिए ये कोइंसिडेंस नहीं है बिल्कुल भी। और उसमें भी तब ये कहा गया कि जो उस उस हादसे में, उस घटना में शामिल थे या जिसने ये पूरी वारदात को अंजाम दिया था वो ईरान का ही व्यक्ति था। तो ये कहा गया कि जो mossad है उसने ईरान के ही लोगों से ये पूरा काम अंजाम दिलवाया। यानी कि ये आप समझिए कि खुफिया एजेंसी का खूंखार और उनका काम करने का तरीका कैसा है।
कितनी खूंखार वो।
और असैसिनेशन की अगर बात की जाती है तो वो कुछ इसी तरीके से mossad हमेशा से काम करता हुआ नजर आया।
तो ये तमाम चीज़ें, और जैसे कि मैंने कहा था कि आप किसी भी युद्ध से खुद को अलग नहीं रख सकते, आपके जीवन पर उसका असर पड़ता ही पड़ता है।
एक चीज मैं जो जो आप आप पूछ रहे थे आईआरजीसी, देखिए यहाँ पर एक चीज़ और निकल कर सामने आ रही है।
ए, एक कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ है,
पहले ये बात कही गई जब हमला हुआ तो जहाँ हमला होगा वहाँ तुरंत पता चल जाएगा कि हमला हुआ कैसे, क्या मिसाइल से हमला हुआ है या बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है, ये कैसे हुआ है, ये पता चल जाएगा। लेकिन एक चीज़ और निकल कर सामने आई कि जो जिस गेस्ट हाउस में हमास का चीफ रुका हुआ था, वहाँ उस गेस्ट हाउस की अगर बात की जाए तो उसकी आईआरजीसी इस्लामिक रिवॉल्यूशनरी गार्ड करके, गार्ड कॉप्स करके उनकी एक वो है और उसके सिक्योरिटी एजेंसी और उसी के ऊपर पूरी जिम्मेदारी है वहाँ की, उस गेस्ट हाउस की पूरी सुरक्षा की।
सिक्योरिटी एजेंसी है
और उसके ऊपर इल्ज़ाम ना आए इस वजह से ये कहा गया, क्योंकि ये भी बात निकलकर सामने आ रही है कि ईरान की जो खुफिया एजेंसी और सेना जो है उसकी आईआरजीसी के बीच एक प्रकार का उनका कंपटीशन चल रहा है। तो आईआरजीसी की तरफ से ये कहा गया कि हवाई हमला है, और सीधी बात है कि हवाई हमला है तो ये सारी जिम्मेदारी, और जब इतना बड़ा फंक्शन चल रहा हो तो ये सारी जिम्मेदारी किसके ऊपर आ जाती है? सारी जिम्मेदारी जो है वो आ जाती है वायुसेना या वायु रक्षा प्रणाली पर पूरी आ जाती है जो संभाल रहे हैं। तो फिर बाद में पता चला कि ये तो बॉम्ब रखा गया था। अब अब इसके बाद फिर बाकी कहानी आपको मालूम है कि mossad के बारे में मैंने आपको बताया कि mossad कितनी खूंखार और किस तरीके से काम करती है। तो कहीं ना कहीं ये कहा गया, ईरान की तरफ से भी कहा गया कि ये mossad का किया धरा है और इसको ये लोग मानने के लिए तैयार नहीं है। इसके पहले भी इन्होंने ऐसा सब कुछ किया है और चेतावनी दे डाली है कि इसका बदला लेंगे। दूसरी तरफ बाकी मुल्कों से भी जो बयान निकलकर सामने आ रहे हैं वो बहुत ज़्यादा चेताते हैं, गंभीर स्थिति की तरफ इशारा भी करते हैं।
जी। वाकई ये स्थितियां गंभीर हैं, और जैसे मैंने कहा था कि आप युद्ध अ, सबसे त्रासद शब्द है और आप इससे खुद को अलग नहीं रख सकते। युद्ध से जुड़ी या जो घटनाक्रम चल रहा है मिडिल ईस्ट में, जो घटनाक्रम चल रहा है, इसी तरह के जो बहुत आसान शब्दों में हम आपके लिए हमेशा से इसे डिकोड करते रहें, आगे भी हम डिकोड करते रहेंगे। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आप लगातार हमारे साथ जुड़े और बने रहें। क्या कुछ आप देखना चाहते हैं, क्या और बेहतरीन आप काम चाहते हैं, वो भी आप हमें सजेस्ट कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।